प्रेंड्स जैसा कि आप जानते हैं जल्द ही कपिल देव के जीवन पर एक फिर्म बनने वाली है आज हम इसी सर्व स्रेस्ट किर्केटर के जीवन की कहानी लेकर आएं आज हम बताएंगे कितनी उम्र में खेला था कपिल ने अपना पहला इंटरनेशनल मैच और कैसे किया था अपनी पत्ती रोमी को पर पोच उन्हें क्यों देना पड़ा था नेशनल कोच के पत्त से इस्तिवा और यह खिलाडी कभी नहीं हुआ रन आउट सबसे पहले बात करते हैं कपिल के जन्म और बच्छफन की कपिल देव का जन्म 6 जन्वरी 1969 को चंडिगड में हुआ है उनके पिता का नाम रामलाल और माता का नाम राजकुमारी लाजवल्दी है कपिल देव केवल 17 साल की उम्र में हरियाना की ओर से रंजी टीम में सामिल हो गए थे उन्होंने 19 साल की उम्र में 1989 में पाकिस्तान के खिलाब पहला टेस्ट मैच खेला उन्होंने पहला वंडे भी पाकिस्तान के खिलाब ही खेला था बड़े अनोखे अंदाज में किया था रोमी को परपोच कपिल देव ने रोमी भाटिया से 1980 में साधी की उस वक्त दोनों की उम्र 21 साल थी यह लो मेरिज थी कपिल देव रोमी के सामने साधी का प्रोस्ताव रखने में हीच कीचा रहे थे इसलिए उन्होंने अलग ही रास्ता चुना कपिल एक बाद ट्रेन में रोमी के साथ यात्रा कर रहे थे जब ट्रेन एक खोबसूरा जगह से गुजरी तब कपिल ने रोमी से कहा क्या तुम इस जगह की तस्वीर लेना चाहोगी जो हम अपने बच्चों को दिखा सके रोमी को पहले तो यह बाद समझ में नहीं आई लेकिन कुछ ही देर में समझाने के बाद उन्होंने हा कर दी शादी के 16 साल बाद कपिल और रोमी के घर आमिया का जन हूँ सबसे अच्छा साल रहा 1983 1983 में सुनिल गावसकर को कप्तानी से हटा कर कपिल देव को कप्तान बनाया गया जिसके तुरंट बाद इसी साल कपिल देव की कप्तानी में भारत ने अपना पहरा वर्ल्ड कप जीता था कपिल का एक सच आज भी याद किया जाता है 1987 के वल्ल कप में कपिल का सच आज भी याद किया जाता है हुआ यूँ था कि वल्ल कप में पहला मैच ऐस्टेलिया और इंडिया के बीच में हुआ इस मैच में अमपायर ने गलती से एक छक्के को चोका मानकर ऐस्टेलिया के रनों में जोड दिया था कपिल ने याद दिलाया कि वे चोका नहीं छक्का था इस परकार भारत को जीत के लिए 279 की जगे 271 का टारगेट मिल गया और भारत 279 पर आउट हो गया कपिल की यह इमानदारी आज भी याद की जाती है जब कपिल पर लगा मैच फिक्सिंग का आरोग कपिल देव ने 1944 में में अंतरराष्टे किर्केट को भी अलविदा कहा था रिटार्मेंट के बात 1909 में में कपिल देव को इंडियन किर्केट टीम का कोच बनाया गया कोच के तोर पर कपिल देव सफल नहीं रहे साल 2000 में कपिल देव पर उनके साथी खिलाडी रही मनोज प्रभाकर ने मैच फिक्सिंग करने का आरूप लगाया इसके चलते अगस 2000 में कपिल देव को कोच की पत से इस्थिपा देना पड़ा था कपिल देव अकेले ऐसे खिलाडी है जिनको अर्जुन परसकार पदम सिरी और पदम भुसन से समानित किया गया है तो दोस्तों यह थी कपिल के जीवन की कहानी आप बने रहे वाई आर वाई एटिन के साथ हॉलिवड बॉलिवड और देश विदेश की महन हस्तियों के बारे में जानकारी के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें धन्यवाद